नश्कार दोस्तों में नामे को फाउंडर रियल्टी राइनोज और आज इस पर्टिक्लर वीडियो के अंदर मैं शेर करने वाला हूं आपके साथ अगर आपको बहुत लोजिकल पॉइंट बताऊंगा अगर आपको लोजिकल पॉइंट समझ में आएं तो आप उसके अकॉर्डिंग डिसीजन ले सकते हैं अपनी गट फिलिंग के हिसाब से भी डिसीजन ले सकते हैं बट मेरे को लग बग 10-11 साल का एक्सपीजेंस है तो मेरे एक्सपीजेंस को यूज करके अगर आप डिसीजन लोगे तो लॉंग टम में बैटर रहेगा आपके लिए भली आप किसी के साथ भी ट्रांजक्शन कर रहे हो जो भी आप अपनी बड़ी hard on money invest कर रहे हो SEO के अंदर उसके अंदर आपको long term के अंदर ज्यादा benefit मिलेगा बाकी क्योंकि पैसा आपका है तो डिसीजन आपका है क्योंकि कल को अगर वो investment अच्छी जाती है बुरी जाती है तो वो भी उसके plus और minus आपको ही जेलने सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि इस ताइप के information वीडियो में लगातार लेके आता रहता हूं जो सेकडो हजारों investors की help कर रहे हैं लगातार एक साही property decision लेने के और अगर आपने चैनल का एक भी वीडियो मिस कर दिया तो समझ लीजी आपने पना लाखों करोड़ों रुप तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और मैं यहाँ पर आपके साथ एक बार स्क्रीन शेयर कर लेता हूं तो यहाँ पर मैं आपको तीन ब्रॉड ओवर्विव दूँगा comparison करूँगा एक न्यू गुडगावा के जो SEOs के projects है कुछ second जो डेली के तरफ के जो projects है SEOs के shop come office और तीसरा जो middle of the द्वार का expressway है जो projects पूरे द्वार का expressway पे तो मैं भी आपको master plan के अंदर दिखा रहेता हूं what I mean by that तो यह मारा गुडगावा का master plan है अलग-अलग sectors है तो यह द्वार का expressway पे काफी you know SEOs के project है shop come office के और तो भी मैं आपको यहाँ पर जो upcoming areas है उसका दिखा रहा हूं तो कुछ SEOs आपके यहाँ पर हैं like 114 sector के अंदर है और 113 के अंदर है SEOs shop come office तो यह जो areas है वो डैली के near है द्वार का के pass में है और यहाँ पर जो USP है वो आपकी आने वाले time के अंदर diplomatic enclave आ रहा है द्वार का pass में है डैली pass में है और यहाँ पर काफी अच्छी catchment है एक option यह हो सकता है आपके लिए second SEOs जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं आपके sector 99 के पास 37D के अंदर तो यह दो sector नहीं के अंदर कुछ SEOs है आपके 102 है यह बिल्कुल द्वार का expressway का middle point है तो यह middle point है यहाँ पर 3 sector के अंदर SEOs है 102 sector के अंदर Adani का SEO है 99 के अंदर MR का SEO है EBD और यहाँ पर 37D के अंदर आपका signature global का SEO है तीसरा area आ जाता है यह वाला जो new goodgama का area है तो यहाँ पर भी 3-4 SEOs है तो यहाँ पर sector 89 के अंदर MR का SEO है EBD 89 करके 82A के अंदर ORIS का SEO है और 84 के अंदर 2 SEOs के project है आपका DLF का SEO IIB नया project और इसके लबाँ M3M का SEO है जो बनी बनाई buildings आपको मिल रही है यहाँ पर इस area के अंदर तो इस पूरे project के अंदर इस पूरे वीडियो के अंदर आपको यहाँ पर 3 areas के अंदर जो SEOs है उसके बारे में clear cut information देने वाला हूं तो आयो आपको location का थोड़ा idea हो गया होगा कि हम जो projects की बात कर रहे है वो कहां पर है exactly यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपकी options क्या available है मारे पास अलग-अलग location पे तो let me show you यहाँ पर location की अगर मैं बात करूँ तो new good gama के आज पास मारे पास 4 SEOs के major project है जो की hot market के अंदर एक है auris gateway 82a के अंदर second है DLF का SEO जो 84 के अंदर है third है आपका M3M का 84 के अंदर और fourth है आपका MR business district EBD 89 सेक्टर के अंदर यह चार SEOs है आट वर्स न्यू गुरगवा प्रोजेक्टर है वहाँ पे project है fourth है आपका grand central space 114 और पाचवा project अभी upcoming है पारस का जो नया SEOs आ रहा है 114 सेक्टर के अंदर और जो middle of the द्वार का expressway है आपका वहाँ पे तीन SEOs है main जो hot है एक है EBD 99 MR business district 99 second है अडानी का जो 102 सेक्टर के अंदर है और third है signature का 37D के अंदर तो यहाँ पे broadly location के point of view से मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे four plus five nine and three 12 SEOs का overall आपको यहाँ पे comparison देखने को मिल रहा है तो देखे किसी भी business को चलाने के लिए especially commercial project को चलाने के लिए उसका catchment है वो बहुत एक important critical factor रहता है कि वो SEOs चलेगा या नहीं चलेगा बहुत साहे लोग आप आपको stories बताएंगे sector 29 का SEO चल गया है तो हमारा SEO भी चल जाएगा या नहीं चलेगा तो आपको क्या देखना है यहाँ पे कि उसके आसपास कितनी जनता है उसकी buying power क्या है per square fit rate क्या है properties का plus overall catchment कितनी है plus आबादी कितनी है क्योंकि किसी भी commercial property को चलाने के लिए उसका जो catchment ह उसके surrounding area का 5 km की population है जो जनसंख्या है वो matter करती है तभी SEO चलेंगे तभी माँपे लोग आएंगे तभी माँपे जनता आएगी जब जनता आएगी तो ही दुकाने चलेंगी तो ही commercial चलेगा और जब commercial चलेगा तो ही लोग किराया दे पाएंगे आपको अगर आप उसको किरा के point of view से यूज करना चारे हो या इवन self-use के point of view से यूज करना चारे हो तो जब तक जनसंख्या नहीं होगी population नहीं होगी density नहीं होगी catchment नहीं होगी तब तक कोई भी commercial project नहीं चलता और चलने के अंदर catchment जो है वो बहुत important critical role play करते हैं किसी भी commercial किसी भी SEO को चलने के पर आज की date में एक लाग से जादा families औरड़ी रह रही हैं कौन-कौन से projects हैं यहां पर आसपास तो यहां पर DLF के काफी projects है DLF one of the most trusted brand name in India उसके new town in height है जो सबसे पुराने projects launch है new town height है आपका sector 86 के अंदर 90 के अंदर 91 के अंदर DLF के plots हैं और independent floors हैं यहां पर इसके अपार्टमेंट्स हो गए गुडगावा 21 करके lifestyle homes करके और इसके लावा MR के कुछ projects हैं लाइक Palm Garden हो गया Palm Hills हो गया प्लस इसके लावा गोध्रेज के कुछ projects हैं और इसके projects हैं यहां पर SS Groups के projects हैं मैप्स को के projects हैं कासा बेला वगएरा तो यह सारे जो builders हैं इनके अंदर बह second catchment देख लेते हैं जो दिल्ली की तरफ वाले जो sectors हैं आपके 114 सेक्टर 113 सेक्टर वहाँ पे जो commercial आ रहे हैं उसकी catchment के अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे भी लगबग एक लाग families रह रही हैं यहां पे जो families रह रही हैं आपके 5-7 km के radius की अगर मैं बात करूँ तो यह इसके अलबाद चिंटैल्स के प्रोजेक्ट्स हैं, ATS का प्रोजेक्ट है, महिंद्रा हो गया, पुरी के प्रोजेक्ट्स है, इंडिया बूल्स हो गया, टाटा हो गया, श्योभा हो गया तो इस टाप के जो प्रोजेक्ट्स है, जो premium project है जहाँ पे नो अजार पर से वो वहाँ न आ जाके इन सेक्टर्स में भी आना पसंद करेंगे इसके अलब अगर मैं बात करूँ catchment की यहाँ पर तो यहाँ पर आसपास काफी कस्बे टाइप है लाइक छावला हो गया, नजबगड हो गया बामडोली हो गया तो उस टाइप के जो गाव होगे, कस्बे होगे तो वहाँ की भी catchment यहाँ पर इन एरियास के अंदर आएगी तो population जब आएगी catchment आएगी, जब footfall आएगा तो automatically यहाँ पर भी जो chances है किसी भी commercial को चलने के SEO को चलने के बहुत ज़्यादा है थाड़ अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जो एक middle of the द्वार का express वे की जो location में आपको दिखाई थी master plan के अंदर तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ catchment की तो यहाँ पर BPTP के projects है for example BPTP का यहाँ पर M story आए sector 102 के अंदर, वो काफी नजदीक है यहाँ से इसके लबा 37 COD के अंदर projects है, BPTP के लएक Terra हो गया, आपका Spatio हो गया इसके लबा रामप्रस्था के projects है यहाँ पे, Imperia, Asphera हो गया उस टाइब के projects है यहाँ पे, affordable range के अंदर Vatika के एक दो project है यहाँ पे, G99 plotted development है उपल का इसके लबा अडानी के project है 102 के अंदर लाइक Oyster Grand हो गया इसके लबा आपका शापुर जी, पालन जी का जोईवी लियो गया जो भी under construction है तो उस टाइब की catchment है बट 25-30,000 families रह रही है आज की date में इन projects के अंदर जो मैंने आपको नाम बताए है तो यहाँ पे थोड़ा सा average catchment है आज की date में थोड़ा बसने में इसको वक्त लगेगा, टाइम लगेगा अगर मैं average per square feet rate की बात करूँ यहाँ पे इन तीनों areas के अंदर तो यहाँ पे न्यू गुडगावा के अंदर 6000 पे से 9000 पे per square feet तक का rate है आपका द्वारका expressway के पाथ तरफ जो डेली के nearest sector से वहाँ पे 8000 से लेके 15000 पे per square feet तक का rate है और थर्ड जो मैं आपको बात कर रहा हूँ यहाँ पे middle of the द्वारका expressway पे वहाँ पे 6000 से 9000 पे per square feet तक का rate है आज की rate में कुछ यहाँ पे भी examples मिलते हैं बड़ जो भी commercial है आज की date में और क्या जो मैं आपको बात कर रहा हूँ SEOs वो successful होंगे या नहीं होंगे बट at present हमारे पास क्या proof है क्या guarantee है कि वो जो मैं कह रहा हूँ वो सच है या नहीं है तो मैं आपको यहाँ पे कुछ successful SEOs के बारे में प्रोजेक्स के बारे में बतायता हूँ जो high street mall के अंदर concept है तो यहाँ पे अगर न्यू गुडगावा की बात करें तो यहाँ पे सफायर 83 है sector 83 के अंदर वो अल्रेडी काफी जबर्दस तरीके से चलता है वहाँ पे जबर्दस footfall है क्यों है यहाँ पे यहाँ पे रह रही है ground floor की अगर मैं बात करूँ आप तो 45-46,000 रुपे per square fit पे rate है 1st floor, 2nd floor की बात करूँ तो 15,000 से लेके और आपका 30,000 रुपे per square fit तक का rate है depending on the location इसके लिवा एक और प्रोजेक्ट है sector 85 के अंदर ट्रेहन आइरिस ब्रॉडवे वो भी काफी अच्छा चलता है वो क्यों चलता है क्योंकि आज पास catchment है आज पास DLF हो गया, SS group हो गया, और इस हो गया maps को गया, उसके अंदर जनता रह रही है आज की rate में, जिसकी वज़े से अगर आप weekends में यहां जाओगे तो बहुत जवरदस catchment मिलेगा आपको, इसी mall के अंदर एक लोता, यहां पे आज की rate में multiplex है, और अभी इसके अलावा भी एक दो है, यहां पर बट यहां पर बड़ी मारा मारी रहती है जब भी कोई नई movie release होती है तो, इसके अलावा इसी mall के अंदर आपका Domino's भी है, आपका Pizza Hut भी है, KFC भी है Chroma भी है, इसके अलावा आपका Reliance भी है, Max भी है और बहुत सारे brands operational है, वो क्यों है क्योंकि यहां पर आसपस catchment अच्छी है थर्ड और इसका entertain land है न्यू गुडगावा के अंदर, आपका बिल्कुल NH8 के उपर, sector 83 के अंदर तो वहाँ पर भी काफी अच्छी catchment है क्यों है यहाँ पर, क्योंकि जनता है आसपस that is the reason, वहाँ पर go-karty से लेके आपके gaming zone से लेके और multiplex से लेके काफी अच्छी चीज़ है तो तीनों ही commercial projects यहाँ पर काफी success हूल है, क्योंकि यहाँ पर काफी बात करूँ तो domino's है, kfc है, pizza hut है बिका नेरवाला है, और इसके अलवा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी शाम को बड़ी ही जबरदस्त, भीड हो जाती है क्यों हो जाती है, क्योंकि आसपास कोई और mall नहीं है और इसके अलवा एक और जो mall बन रहा है वो है, capital walk, जहाँ पर अगर मैं बात करूँ, demand and supply की तो वहाँ पर ground floor पर आज की rate में 50,000 रुपे पर्स के तक का rate टच हो चुका है, all right retail के अंदर, जो कि अभी under construction mall है वो क्यों है, क्योंकि towards Delhi की जो properties है, वहाँ पर आने वाले time के अंदर demand जादा रहेगी, catchment जादा रहेगी और बिल्कुल द्वार का expressway वाली properties है अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर 37, CD की, यहाँ फिर 99 की आ, 102 की, तो वहाँ पर catchment की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर तो अभी भी यहाँ पर कोई successful commercial चलना अभी बाकी है, यहाँ पर एक commercial बन रहा है, जो ठीक थाक अच्छी लेवल का हुए सत्या का 102 के अंदर, बट वो किस टाइप का full-full attract करेगा, वो उसके possession मिलने के बाद ही हम decide कर सकते हैं तो यहाँ की जो catchment हो, relatively कम है as compared to द्वार का expressway towards डेली की sector है प्लस न्यू गुडगावा के, जो अल्रेडी operational commercial sector है, residential चीज है, तो final verdict अगर मैं बात करूँ, उपर जो भी मैंने आपको examples दिये हैं, logics दिये हैं, उसके basis पे अगर मैं final verdict दूँ, तो आप का option A हो सकता है A, new गुडगावा की तरफ अगर आपको investment करना है, B हो सकता है आपका towards द्वार का expressway अगर आपको SEO में investment करना है, और C हो सकता है आपका towards EBD 99 और middle of the द्वार का expressway, तो यह मेरा final verdict है A, B, C, बाकि because money is yours, तो आपका choice है क्योंकि यहाँ पर decision आपको लेना है, पैसा आपका है, but यहाँ पर भी मेरा आपको अलग-लग location के अंदर 4-5-5 options दिये हैं तो बट अगर आपका mindset है कि आपको किसी particular location के अंदर जाना है, new गुडगावा की तरफ जाना है, या द्वार का expressway की तरफ जाना है या middle of the expressway जाना है उसके अंदर भी अगर आपको further clarity चाहिए कि कौन सा हैस्यों आपके business के लिए, आपकी investment के लिए best होगा, तो उसके लिए आप इन dayo number पर contact कर सकते हैं और हमारी team आपको assist करेंगी कि इन चाहरों में से कौन सा best है आपके लिए, क्योंकि हर property हर किसी के लिए नहीं होती, तो आपका end goal का है investment है, end use है, तो वो बहुत सारे factors होते हैं, बहुत सारे questions हम पुछेंगे आप से और उसके बाद ही आपको कोई property suggest करेंगे, recommend करेंगे, so with this last message, thank you so much once again for watching till here, मिलता हम अभी आपको किसी और video के अंदर, बट जाती जाती एक request है, अगर आप हमारी चैनल पर first time आयो, तो make sure channel को subscribe कर दीजे, bell icon hit कर दीजे, तो यहां तक video देखने के लिए, और हमारी channel को subscribe करने के लिए, इस video को like करने के लिए, नीचे comment करने के लिए, और अपने दोस्तों के साथ share करने के लिए, आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद, thank you so much, मिलता हूँ, मैं अभी आपको किसी और जाती जाती है,